आज की इस वाली वीडियो में मैं स्टूडियो से निकल के आ गया हूँ रूफटॉप पे ताकि मैं आपको दे सकनू तीन ऐसे जरूरी टिप्स जिससे कि आपके नॉर्मल से सोलर पैनल की एफिशेंसी भी आप लोग बहुत ज़ादा बढ़ा सकते हो और ध्यान रखना इस व सोलर पैनल को अपने रूफटॉप पर लाते हैं तो हमारे तो धो देखो हमारी सोलर पैनल बिजली बेस्ट बनाएगा वह एसा नहीं होता तो इस सोलर इस एएpower यहीछ आपके वैया यह है मैंने के तो एक्न और हम तो हम लोग अपने solar panels को लगाते हैं south की तरफ facing जिससे की sun की maximum intensity throughout the day हमारे solar panels को मिल सके और यहीं पे अगर जो लोग equator की line के नीचे रहते हैं जैसे के Australia तो वो लोग अपने panels को north की तरफ orient करके लगाते हैं जिससे की उनके solar panels पे भी maximum sun की radiation पढ़ सके मगर यहां तक आते आते के हमारे को अपने solar panels को south direction में रखना है मगर यहां पे एक और चीज़ आती है कि भई हमारे solar panels का tilt angle क्या रहेगा हमें south की तरफ उनको 90 degree रखना है 45 रखना है 15 रखना है तो आखिर में यह क्या रखना है क्योंकि इंडिया में हमारा basically solar structure जो लगता है वो बिल्कुल fix लगता है तो हमारे पास alteration का सर्दी और घर्मी में इसको अपनी रहता तो हम लोग जो अपने solar panels को लगाते हैं Lumen City में हमारे एक standard rule of thumb है जो हम इस्तमाल करते है 30 degree का angle तो मतलब कि अगर आपने solar panel यह आपका flat लेटा हुआ है आपने यह south है आपने इसे south की तरफ उठाया तो आप 30 degree का angle create करोगे solar panel को लगाते समय में और इसी से केवल इतनी चोटी सी चीज से आपके solar panel की efficiency में 10-15% का addition हो जाएगा automatically तो आप यह चीज चेक करना अगर आपके हाँ पर solar panel लगे हुए है कि आपका solar panel क्या इसी तरीके से लगा हुआ है towards south और अगर आप जानना चाहते हो east west north south तो हर phone में आज की date में compass है आप खुद से भी यह चीज चेक कर सकते हो तो अब आता है दोस्तों दूसरा और सबसे जादा important point और यह वाला point इतना जादा important है कि इसको कई बारी installer तक overlook कर देते हैं अब यह वाला point है क्या तो देखो जब कभी भी आपने solar panels अपने rooftop पे लगा लिए तो आप केवल ऐसे ही नहीं है कि हमारा यह roof का space है इस पर हमने लगा दिये तो आपको क्या देखना है अपने rooftop पे shadow free area अब shadow free area क्यों मैं बोल रहा हूँ क्योंकि कई बारी हमारी roof पे जैसे मेरे पीछे मंटी है मंटी का shadow आ जाता है और इसी के बाद में कई बारी हमारे घर के आसपास पेड़ होते हैं पेड़ो का shadow आ जाता है तो अब यहाँ पर समझने वाली एक चीज क्या है कि जब हम एक string inverter लगाते हैं मतलब के हमने दस solar panel की एक string बनाई और वो इखटी inverter में चली गई और इस string के इस पूरी इस string के किसी एक पैनल पे भी अगर shadow आएगी तो वो overall पूरी string के voltage को effect करेगा और इससे के हमारे लिए तो पैनल की केवल एक ही पैनल पे shadow आ रही है मगर इससे हमारा overall output काफ हट तक decrease हो जाएगा तो अगर आपके rooftop पे एक गंटे के लिए भी एक panel पे shadow आएगी तो वो आपके overall production को effect करेगी तो इस चीज का हमें खास करके ध्यान रखना है कि हमारे solar panels पे morning till evening किसी भी panel पे कभी भी कोई shadow नहीं आनी चाहिए मगर कई बारी ऐसा भी देखा गया है कि कु तो उस case में आप क्या कर सकते हो उस case में आप एक string inverter लगाने की वजाए एक micro inverter लगा सकते हो अब micro inverter का फाइदा अपने आप में वैसे तो बहुत सारे है मगर एक major फाइदा जो है कि अगर मान लीजे कि आपके 20 panel लगे हैं 20 में से 18 panel पे तो धूपारी है और 2 panel पे shadow है तो micro inverter से आप उन 18 panels की maximum efficiency को use कर सकते हो और जो आपका effect होगा वो केवल वो 2 panels पे ही पड़ेगा तो इस चीज़ का आप लोगों को खास करके ध्यान रखना है कि जब कभी भी आप rooftop पे अपने solar panels लगवाओ तो आपके solar panels पे किसी भी panel पे कभी भी shadow नहीं आनी चाहिए और इसी के साथ म अब हम आ गए हैं अपने वीडियो के तीसरे और सबसे जरूरी point पे तो actual में यह 4 point होने वाले थे बट तीसरे में हमने 2 points को एकटा combine कर दिया है तो देखो सबसे पहली चीज क्या होती है कि हमारे solar panel जो electricity बनाते हैं वो बनाते हैं DC voltage में मतलब direct current में और जो हम लोग अपने घ हमारा Edison जी ने बनाया था तो यह भी हमें पता है एक ऐसी add-on हो गया ग्यान का तो देखो जो DC current होता है इसका सबसे बड़ा limitation क्या होता है कि DC current long distance तक travel नहीं कर सकता वायर में उसको हमें अगर लंबे distance तक travel करना है तो यह उस समय पे भी आया था 1860 में जब यह Edison ने अपना प इसको लंबे डूरी तक हम travel करा सकते थे तो अब DC current पे आते तो solar panel से जो बिजली बनेगी वो लंबे distance तक हम travel नहीं करा सकते तो कुछ लोग क्या करते हैं कि solar panel से जो बिजली बन रही है ना उसके connection खूब नीचे तक ले जाएंगे building के top पे लगा है नीचे तक ले जाएंगे तो DC current का सारा का सारा voltage ampere सब down हो जाएगा और उससे आपको maximum output नहीं मिल पाएगा तो यहां तक यह सब चीज़े तो ठीक है मगर इसके बाद में मेरे को ना crime petrol वाली feeling आ रही है तो देखो यहां तक यह सब चीज़े तो आप सबको clear हो गई होंगी मगर एक added on एक चोटा सा bonus point आपके solar rooftop system की efficiency को boost करने के लिए वो है कि जब कभी भी आप अपने solar rooftop system को clean करो तो देखो यह चीज में कोई ना ऐसा नहीं कि कोई rocket science है हम सबको पता है कि जितने साफ हमारे solar panels होंगे उतनी ही अच्छी light वो absorb कर पाएंगे और उतना ही जादा production होगा एक गंदा solar panel बहुत कम efficient हो जाता है और एक साफ solar panel बहुत जादा efficient हो जाता है तो देखो अब यहाँ पे cleaning tip है कि जब कभी भी आप अपने solar panels को साफ करो तो खाली धूली मत हटाओ जो bird droppings होती है जगे जगे पे एक hard stains होते हैं उन सब को भी हटाना बहुत ज़रूरी है वरना होगा क्या कि जहाँ पर भी bird droppings गिरी हुई है न वहाँ पर high resistance create हो जाएगा क्योंकि वो portion बिजली नहीं बना पाएगा और high resistance अगर create हो गया तो वहाँ पे क्या create हो जाएगा excessive heat और जब excessive heat create हो जाएगी तो क्या होगा वहाँ पे create हो जाएगा एक hot spot जो कि उस portion को उस particular area को permanently damage कर देगा और आपके उस particular panel की efficiency down हो जाएगी और अकेले उस panel की efficiency down नहीं होगी और अगर string में लगा हुआ है आपका system तो वो एक अकेला defective panel पूरी string को अपने साथ में ले डूबेगा तो दोस्तों गर्मी तो आज बहुत जादा है और अगर आप लोग भी interested हो अपने rooftop पे कोई भी 3 kilowatt, 5 kilowatt, 10 kilowatt का system लगवाने के लिए तो आप human city को तो contact करी सकते हो और हम किस तरीके से काम करते हैं अगर आप उस चीज के बारे में वीडियो देखना चाहते हो तो देखो आपकी screen पे आ रहा होगा हमारा एक installed 5 kilowatt का system और अगर आप 3 kilowatt के system को देखना चाहते हो कि कैसे हम install करते हैं तो वो description में link मिल जाएगा तो इस वीडियो के बाद जाके आप उन वीडियो को भी देख सकते हो